जन्पत बिजनौर के थाना किरतपुर्ग शेत्र में नाबालिक लड़की के निकाह का मामला सामने आते ही बाल संरक्षन की टीम ने शादी समारों में अधम की विदाई से पहले ही टीम ने नाबालिक को संरक्षन में ले लिया सोमवार को किरतपुर के मोहला अंसारियान में एक घर में निकाह की रस्म अदा की जा रही थी दुलहन के नाबालिक होने की सूचना पर बाल संरक्षन अधिकारी रुबी गुपता ने घर में छापा मारा टीम ने दूलहा और दुलहन के बयान दर्ज किये दुलहन के नाबालिक निकलने पर दूलहा दुलहन को ठाने लाया गया बाल संरक्षन अधिकारी ने बताया की निकाह निरस्ट कराया जाएगा हाला कि टीम के पहुँचने तक निकाह हो चुका था अब विदाई की तैयारी चल रही थी जांच पड़ताल करने पर दुलहन बनी नाबालिक लड़की की उम्र 16 वर्ष और दूलहे साहिल की उम्र 21 वर्ष पाई गई बाल संरक्षन अधिकारी दुलहन को थाना किरतपुर ले जाकर अधिकारियों से कार्यवाई ही की बात कही वह स्पी बिजनौर को के भी संग्यान ले मामला दिया गया इसके बाद बाल संरक्षन अधिकारी दुलहन को बिजनौर ले गई उन्होंने बताया कि नाबालिक के निकाह में शामिल सहयोगियों की जाच कराकर रिपोर्ट भी दर्ज कराई जाएगी कोतवाल जय भगवान सिंग ने बताया कि यह बाल संरक्षन विभाग का मामला है तहरीर मिलने पर कार्यवाही की जाएगी है बिजनौर एक्सप्रेस के साथ ब्यूरो चीफ विकास आर्या अनिलोर सीमा और बाल सरक्षन अदिकारी हम सब लोग मिलकर जब वहाँ पर पहुंचे थे ताना किरतपुर से हमने कुछ पुलिस फोर्स ली थी और जो हम मोके पर पहुंचे तो वहाँ पर मामला सही पाया गया जिसमें लड़की का बाल्विभा निकाहा तो हो गया था विदाई की तैयारी चल रही थी तो हमने लड़की से बात की और पता लगा कि उसका बाल्विभा कराया जा रहा है यसे उसमें खुद लड़की की मर्जी थी लेकिन बाल्विभा उसकी उम्र जो थी क्योंकि वहां से उन्होंने हमें कोई प्रूफ नहीं दिया, अधार कार्ड के बेस पे वो बता रहे थे, अधार कार्ड के अकोर्डिंग भी वो नाभालिक थी, फिर हमने सरकारी स्कूल से उसका एक प्रमान पत्र निकलवाया, जिसमें उसकी आयू सोला बर्स कुछ महां थी, तो लड़की उसमें नाभालिक थी, जिसके लिए हमने लड़के और लड़की को दोनों का रस्क्यू किया, दोनों को ठाना किरदपूर लेकर गए, और किरदपूर से लड़की का रस्क्यू करके वन इस्टॉप सेंटर में हमने शरक्षित कराया गया है, और इसके लिए मा जो मोलाना है उनके उपर इसमें करेवाई होनी चाहिए जो हमने बोला था था थाने में कि निकाह की उम्र जब मालूम है तो वो निकाह ऐसा क्यूं पढ़ा रहे हैं दूसरा इसमें एक वार्ड मेंबर थे जिनोंने अपने जिम्मेदारी ली थी कि आप निकाह कराईए बाकि सारी जम्मेदारी मेरी हैं तो इसमें माता पिता के उपर भी कारेवाई होनी चाहिए दोनों माता लड़की और लड़के के और बाकी मौलाना जी है और वार्ड मेंबर हैं इनके इनके खिलाफ कारेवाई होनी चाहिए कि सारा पता होने के बाद भी है अपनी जम्मेदारी इस पूब माँने माता पिताई के और से कोई प्रिकरिया आप कशेरा है ने पर प्रतिक अ कि इन पनी क मातापिता का की नटी के साथ मतलत फैलम परसंग ठाउन का स्था इस वजह से हूर बोगों ने सो च़ाकि हम लोग को साध ईते हैं वरना तो हमें परिशान करती रही, सिख उनका ये रिजन था, और लड़की की तरफ से ये था कि हमने लड़की को मना तो किया था कि अभी शादी में करो, लेकिन वो मानी नहीं रहे थे, इसलिए दोनों ने मिलके उनका निकाह कराने का ही सोचा और वो निकाह करा दे हैं। 60 क्लो मीटर चलती है, बुकिंग ओफर 25 जुलाई से 25 अगस्त तक रहेगा, जिलवरी 4 सितंबर से शुरू हो जाएगी, जो की दिवाली तक रहेगी, ये ओफर केवल 100 स्कूटर की बुकिंग पर होगा, अगर आपको भी कमदाम में मजबूत स्कूटर चाहिए, तो आज ही स्क्राइब की बुकिंग एफरो जिल्स की दोथिवर येव Illinois Hub precis – जद इन ही दिवैब Nicholas, में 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 जिलवराउ है